नमस्कार दोस्तों, मैं Muneesha Muneesha fashion hub boutique से welcome back to my channel. आज देखिए हम क्या बनाते हैं। ये है शर्ट का कपड़ा और ये है बॉटम का कपड़ा। दोस्तों ये बनाना है वैसे हमें सिंपल सूट, बट हम सिंपल सूट को एक कुर्ता लुक देंगे। कैसे हम इसको कुर्ता लुक में डालेंगे और कैसे इसको एक रेडीमेड लुक देंगे, एक अच्छा पीस बनाएंगे जो कि एक ब्रांडेड पीस लगे देखने में ही।
वीडियो को स्किप मत कीजिए, एंड तक देखिए, वीडियो में बने रहे तो आपको पता चलेगा कि हम क्या बना रहे हैं। ये शर्ट है तो अब हम बॉटम का भी इसमें टच डाल लेंगे दोस्तों, तभी kurta style बनेगा। तो kurta style जो नेक बनता है, आज आपको बताते हैं जो kurta style बनाते हैं हम उनके नेक कैसे बनते हैं। ये हम नेक ड्रॉ कर रहे हैं। ये देखिए दोस्तों, ये हम ऐसे राउंड में कुर्ता पट्टी डालेंगे और kurta style बनाएंगे इसको, बिल्कुल एक ब्रांडेड पीस बनाएंगे। ये देख रहे हो ना आप, इसमें हम बटन लगाएंगे, ये हम बटन लगाएंगे। अब मैं पहले आपको लिखवाती हूँ इसका नाप। नाप देख लीजिए, नोट कर लीजिए ताकि आपको भी समझ में आए। चेस्ट 47, वेस्ट 45, हिप 52। ये देखिए, ये देख लीजिए, ये देखिए चेस्ट 47, 47 का हाफ कितना हुआ, 23 एंड हाफ, और इसका वन फोर्थ कितना होगा, 11.75, यानी कि पौने बारह, पौने बारह होगा इसका। तो आगे लेते हैं हम कमर। कमर का हाफ कितना होगा, कमर का हाफ होगा साढ़े बाईस, और इसका वन फोर्थ कितना होगा, वन फोर्थ होगा ग्यारह पॉइंट पच्चीस, यानी कि सवा ग्यारह। अब हिप देखिए हमारी फिफ्टी टू है तो फिफ्टी टू का हाफ कितना होगा? छब्बीस, और छब्बीस का हाफ कितना होगा? तेरह। ये मैं लिख देती हूँ पौने बारह। कटिंग हम इस पर करेंगे सवा ग्यारह, ये तेरह। ये देखिए दोस्तों, ये मैंने नाप लिखा हुआ है। ये हम नेक बनाएंगे जो कि कुर्ता स्टाइल में बनता है, और ये हम लगाएंगे इसमें बटन। ये देखिए 47 का हाफ, 23 एंड हाफ और वन फोर्थ ये मैंने नोट किया है, पौने बारह, सवा ग्यारह और तेरह। ये आप लोग भी नोट कर सकते हो। अब हम पूरी कटिंग करेंगे वन फोर्थ पर, इस पर पौने बारह, सवा ग्यारह और तेरह, ठीक है, आप नोट कर लीजिए। ये मैंने पॉइंट में लिखा है ग्यारह पॉइंट सेवन फाइव, जो कि होता है पौने बारह। कई बार कंफ्यूजन हो जाती है कि ये क्या लिखा हुआ है। और ये मैंने लिखा है ग्यारह पॉइंट पच्चीस, जो होता है सवा ग्यारह। ये तेरह है तो ये तेरह, ठीक है दोस्तों। अब हम करते हैं शर्ट की कटिंग। माप आपने दोस्तों एक बात नोट कीजिए, जो बिगनर है, जो stitching का थोड़ा जानते हैं उनको पता होगा कि हम वन फोर्थ क्यों लेते हैं, क्योंकि हमारी कटिंग जो शर्ट की होती है वो वन फोर्थ पर ही होती है। हम शर्ट को ऐसे डबल करेंगे, डबल करेंगे तो ऐसे हम इसकी कटिंग करेंगे तो एक हिस्सा ये हो गया और एक हिस्सा इस साइड को हो गया। जब हम खोल लेंगे इसको तो ये फ्रंट हो गया, समझ गए, समझ में आ रहा है ना, ये फ्रंट हो गया। तो हम ऐसे ही बैक साइड का लेंगे, तो इसलिए हम पूरी कटिंग वन फोर्थ पे करते हैं। बाकी कटिंग करते टाइम सब कुछ समझ में आएगा। वीडियो में एंड तक बने रहे। अब हम पूरा इसको प्रेस करेंगे। पहले जो ये बॉर्डर है हम इसको निकाल लेंगे, इसको कहीं पर अच्छे से यूज़ करेंगे। जब ये सूट कंप्लीट होएगा तो हम आपको दिखाएंगे। फिलहाल वीडियो लंबी हो जाएगी तो मैं आपको कटिंग कटिंग दिखाऊंगी, क्योंकि आप बोर हो जाओगे फिर लंबी वीडियो से, इसीलिए आपको हम कटिंग दिखाते हैं। अब पहले हम कर लेते हैं इसको प्रेस, बॉटम को रखते हैं साइड में। हम पूरी कोशिश करेंगे इसमें से एक पट्टी निकाल लेंगे ताकि हम बॉट-, बॉटम की पट्टी लगाए, उससे ग्रेस उठेगी। ये देखो ये बिल्कुल डिफरेंट है, लेकिन ये ट्रेंड में चल हुए हैं दोस्तों। डिफरेंट डिफरेंट को ही अच्छा पीस कैसे बनाते हैं, बुटीक का पीस कैसे बनता है और कैसे कस्टमर को ये चीज़ें पसंद आती है, तो हम बनाते हैं।
दोस्तों प्रेस करने से पहले हम इसको कट करेंगे कि हमने कितनी शर्ट रखनी है। हिप ली है हमने 26, तो 4 इंच एक्स्ट्रा लेंगे और 30 पे इसको मार्क करेंगे। 30 पे कर लेंगे हम कट, क्योंकि जितना घेरा होता है उतना ही हम कपड़ा रखेंगे। ये जो सीधा कपड़ा होता है ना, जो कन्नी वाला साइड साइड का कपड़ा होता है वो ऐसे फटता है दोस्तों। जो अड्डा कपड़ा होता है वो कभी ऐसे ना फाड़े, क्योंकि ऐसे फाड़ने से वो बिल्कुल वो सब कुछ तहस नहस हो जाएगा, काम खराब। इसलिए ये कोशिश मत कीजिएगा। जो सीधा कपड़ा होता है जो पट स, फट सके वो ही ऐसे फाड़ना, बाकी दूसरे की कटिंग करना। बाकी हम इसको अब प्रेस लगाते हैं, कट करना। ये देख देखिए दोस्तों, अब हमने कर लिया सूट प्रेस। अब आप मुझे बताइए कि इसके फ्लावर किस साइड जा रहे हैं, कमेंट करके बताइए। अब हम इसको इसकी कटिंग कैसे करेंगे, ये देख रहे हो ना आप। अब देखिए फ्लावर किस साइड है, ये देखने वाली बात होती है। कटिंग के टाइम हमें इन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए कि फ्लावर किस साइड है। इसके फ्लावर देखो ऊपर की साइड है ना सब, वरना क्या होता है फ्रंट में तो ऊपर की साइड आ जाते हैं और बैक में उल्टे हो जाते हैं। अब हम इसके दो पीस बनाएंगे ताकि फ्रंट और बैक बेल ऐसे ही चढ़ती हुई नजर आए, दोनों तरफ फूल सीधे नजर आए। अब हम इसके दो पीस कर लेते हैं। वैसे तो हम इसको डबल करके ही कट कर देते, बट अब नहीं करेंगे क्योंकि इसमें एक साइड है ये फ्लावर, तो अब हम इसको बीच से कट कर लेते हैं। ये देखिए दोस्तों, हमने शर्ट को रख लिया है, दोनों फ्रंट और बैक सेट कर लिए दोनों फेस, और लगा दिए प्रेस। बिना प्रेस के कटिंग ना करें। एक अच्छा पीस अगर बनाना है तो बिना प्रेस के कटिंग ना करें। पीस कॉटन हो, सिल्क हो, वुलन हो, पीस कोई भी हो, पर बिना प्रेस के कटिंग ना करें। देखो एक तो इसका सेंटर बन जाता है। अगर थोड़ा कपड़ा घूमना होता है, तिरछा होता है, जो कि हमने कल वीडियो डाली हुई थी अल्टर की, वो ऐसे ही आती है जो बिना प्रेस के कटिंग होती है। कल हमने वीडियो डाली थी ना अल्टर के ऊपर, तो वो ऐसे ही आती है जो बिना प्रेस के कटिंग होती है। नज़र घटी और दुर्घटना घटी, समझते हो ना। जैसे ड्राइवर की नज़र बिल्कुल सड़क पे रहती है, वैसे ही कटिंग के टाइम हमारा माइंड बिल्कुल सूट पर रहना चाहिए कि हमें इसको कैसे कट करना है। हर कोई प्रोफेशनल नहीं होता है दोस्तों, एक जुनून होना चाहिए, जज्बा होना चाहिए, वो सब कुछ कर सकता है। हम लेडी भी कर सकते हैं भाई, महीने के लाखों रुपए कमा सकते हैं, अच्छे अच्छे पीस बना के कस्टमरों को दे सकते हैं। बुटीक का पीस डिफरेंट होता है क्योंकि हम उस पर काम करते हैं। तो आप भी काम ऐसे ही कीजिए। ये देखिए, हम एक लाइन ड्रॉ करेंगे। अब हम सबसे पहले लेंगे kurti की लेंथ जो कि 45 है। ये देखिए, ये हमने 45 पे निशान लगाया है और एक स्केल लगाएंगे हम। नीचे ये मार्जिन हमारा फोल्ड रहेगा, फोल्ड करने का मार्जिन ये हमने ऐसे रखा है। अच्छा, एक और बात जो कि मैं हर वीडियो में बताती हूँ, फिर दोबारा फिर बताऊंगी दोस्तों, जो जब भी हम शर्ट की कटिंग करते हैं, कन्नी वाली साइड हमारे अपोजिट होगी और जो बंद साइड होती है, जो, अ, कपड़े की बंद साइड होती है वो हमारी तरफ होएगी। हमने अपनी तरफ कपड़े की बंद साइड रखी है और जो ओपन साइड है वो अपोजिट साइड रखी है। तो ऐसे ही हम अब करेंगे इसकी कटिंग। अब हम लेंगे पौना इंच पर एक निशान लगाएंगे। अब हम जो नी-, नीचे वाली लाइन है इस लाइन से ही ड्रॉ करेंगे, क्योंकि दोस्तों एक्सल साइज है तो हमें बैक बड़ा काटना होता है, इसलिए हम मैंने ये पौना इंच की ये जो मैंने फ्रंट लाइन लगाई है ये इसको सीधा करने के लिए, क्योंकि देखो ऊपर ये दिखाओ एक बार कैमरा दिखाओ जरा, ये देखिए ये, ये छोट-, छोटा बड़ा होता है ना, तो इसलिए हम लाइन ड्रॉ कर देते हैं ताकि इक्वल आ जाए। ये देखो, देख रहे हो ना आप, छोटा बड़ा आता है जिससे कि सूट की सेटिंग ख़राब हो जाती है। सबसे पहले हमें एक लाइन ज़रूर लगानी चाहिए पैर पैर के निशान पर या हाफ इंच के निशान पर। अब हमने मेजर टेप को किया है सीधा। अब हम लेंथ को, लेंथ हमने नाप ली है।
अब हम निशान लगाएंगे सात इंच, पंद्रह और बाईस, क्योंकि इनकी हाइट बिल्कुल ओके है तो हम निशान लगाएंगे बाईस पर। हिप लेंगे हम बाईस पर, क्योंकि इनकी हाइट अच्छी है तो हम बाईस पे डालेंगे। जिनकी हाइट थोड़ी कम हो तो हम मान लो हाइट कैसे आपको आइडिया बताऊं, जैसे किसी का सूट फोर्टी है तो हम उसका इक्कीस पर हिप डालेंगे और कमर डाल ली है हमने पंद्रह पर। ये देखिए, ये हमने निशान लगा लिए। kurta style जब हम बनाते हैं वो थोड़ा लूज लूज बनता है, तो हमें इन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि ये डालते हैं फुल प्लेट। जिनका ये सूट है तो वो कस्टमर डालता है फुल प्लेट, लेकिन अब हमने बनाना है इसको फुल प्लेट दोस्तों पंजाबी सूट में डलता है। वो नेक्स्ट मैं वीडियो जो कट करूंगी तो मैं पंजाबी सूट पर करूंगी। पंजाबी सूट फुल फिटिंग का होता है, फुल फ्लेट का होता है और उसे ही पंजाबी सूट कहते हैं। अब हम kurta style सूट कट कर रहे हैं तो हम इसी पर ध्यान लगाएंगे। अब हम लगाते हैं तीरे का निशान, तो हम तीरे का निशान लगाएंगे साढ़े सात, क्योंकि इसका जो नेक लेंगे हम पाँच इंच लेंगे, जो बैक का नेक लेंगे हम पाँच इंच लेंगे, क्योंकि तभी kurta style बनेगा। वैसे कस्टमर डीप डालता है सात इंच, बट हम पाँच इंच लेंगे तो हम साढ़े सात पे निशान लगाएंगे, क्योंकि सामना भी बड़ा डालता है। तो अब हम साढ़े सात पे निशान लगाएंगे। वैसे तो मैंने आपको सामना बताया हुआ है, जो हैवी हैं उनका साढ़े तेरह रखना है, बट इन्होंने अपनी शर्ट का ही नाप दिया हुआ है और ये सामना सब कुछ बड़ा डालते हैं, तो हम उनके अकॉर्डिंग ही कटिंग करेंगे। अब देखो वन फोर्थ चेस्ट का वन फोर्थ कितना था, पौने बारह, तो अब हम निशान लगाएंगे पौने बारह पर। अगर समझ में ना आए दोस्तों कमेंट करके पूछ सकते हो आप। और कमर सवा ग्यारह, अच्छा, इसमें हम बैक में प्लेट डालेंगे। अभी मुझे याद आ गया, एक कमेंट आया था कि बैक में प्लेट कैसे डालने चाहिए। दोस्तों, बैक प्लेट डाल ले या फ्रंट प्लेट डाल ले, उसका नाप होता है, फिर भी बॉडी के अकॉर्डिंग डालते हैं वो, क्योंकि उसका मैं एक बार मेज़र बताऊंगी कैसे लेते हैं। बट जो ये जिसका ये पीस है कस्टमर का, उसका जो प्लेट डलता है वो डलता है बारह पर, तो हम डाल लेंगे यहाँ पर साढ़े बारह पर और सात इंच। बैक प्लेट का हम क्या कर सकते हैं, जिनका हमने शर्ट काटना हो एक्सल में लेंथ फुल हो, तो हम क्या करेंगे, उनका हम ले सकते हैं बारह से या ग्यारह, ग्यारह या बारह से ले सकते हैं। बट वैसे जिनका नाप प्रॉपर हो तो हमें नाप से ही काटना चाहिए। ग्यारह या बारह से हम इनको ले सकते हैं। ये जब हम फ्रंट सूट के शर्ट की कटिंग कर दिए तो निशान साथ साथ उठाते हैं, वैसे तो हमें बैक में डालेंगे क्योंकि फिटिंग थोड़ी सी फिटिंग आ जाएगी ना। साढ़े तीन पर हम निशान लगाएंगे। ये देखिए, मेरी कोशिश रहती है आपको अच्छे से पता चले, बट फिर भी अगर आपको कुछ ना समझ में आए आप कमेंट कर सकते हो। प्लेट हम सात इंच की भी डाल सकते हैं, आठ इंच की भी डाल सकते हैं। थोड़ा हैवी साइज है तो हम आठ इंच की डाल लेंगे, थोड़ा कम साइज है तो हम सात की डालते हैं। जो बिल्कुल हाइट के कम है तो हम छः इंच की भी प्लेट डाल देते हैं। तो हमने ये बैक में लगा दिया प्लेट का निशान। निशान जब भी लगाओ फैब्रिक उल्टा रखो, सीधे पासे निशान नहीं लगाने, पुट्ठे पे निशान लगेंगे। और अब बैक, बैक हम कट करेंगे एक इंच इधर से। बैक का निशान उठा रहे हैं हम आर्म होल के लिए, एक इंच ज़्यादा लेंगे हम। ये एक इंच ज़्यादा लिया। अब हम थोड़ा सा एक इंच नहीं करेंगे, आधा इंच करेंगे हम इसको डाउन। ये फ्रंट पेस हम डाउन करेंगे और बैक का भी हम ऐसे ही डाउन करेंगे।
ये देखिए दोस्तों, जो मैंने फर्स्ट लाइन ड्रॉ की थी ये वाली है, जो मैंने आपको नज़र आ रही है, जो मैंने फर्स्ट लाइन ड्रॉ की थी वो फ्रंट फेस की है। और जो मैंने ये लाइन, ये तो मैंने वैसे लगाई हुई है, जो सेकंड ये ऊपर वाली ये बैक फेस है और ये फ्रंट है। तो फ्रंट की मैंने डाउन इधर की है और जो बैक है, बैक ये देख रहे हो ना, बैक ये इधर से स्टार्ट है, ये इधर डाउन किया है। बाकी आप खुद से कटिंग करोगे सब कुछ समझ में आ जाएगा। देखो ये कोई रॉकेट साइंस नहीं है, कल्पना चावला जहाज चला के चांद पर जा सकती हैं। क्या दोस्तों हम कटिंग नहीं कर सकते, एक ब्रांडेड पीस नहीं बना सकते? बिल्कुल बना सकते हैं। हम हमारे अंदर भी पूरा जोश होना चाहिए, पूरे कॉन्फिडेंस से हम भी काम कर सकते हैं और अच्छे खासे पैसे कमा सकते हैं। अब हम कमर का निशान लगाएंगे। आपको ये ध्यान रखना है कि वन फोर्थ का निशान लगाना है हमें। कमर कितनी है? सवा ग्यारह। तो हम सवा ग्यारह नहीं लगाएंगे क्योंकि हमने इसमें बैक प्लेट भी डालने हैं, तो हम थोड़ा मार्जिन लेंगे, साढ़े ग्यारह पे लगाते हैं। ये हमने साढ़े ग्यारह पे निशान उठाया है और हिप डालेंगे हम इनकी तेरह। अब हम हिप से जो निशान उठाएंगे वो सीधे स्केल के साथ ऐसे उठाएंगे और ये सेपर के साथ हम लगाएंगे चेस्ट का निशान। ये देखो सेपर से बिल्कुल एग्जैक्ट फिटिंग आती है। हम इस सेपर से निशान लगाते हैं तो फिटिंग प्रॉपर आती है। हमें तीन इंच एक्स्ट्रा लेके उसमें प्लस कर ये सब कुछ करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। सेपर से ही निशान आ जाता है क्योंकि ये बना ही इस शेप के लिए है। क्योंकि ये देखो कर्व में है और लेडीज़ की फिटिंग हल्की हल्की कर्व में आती है। जिनकी ज़्यादा कर्व में आती है वो थोड़ा सा हम सेपर को बाहर करेंगे, समझ रहे हो ना, वो थोड़ा सा हम सेपर को बाहर बाहर करेंगे और कर्व में फिटिंग आएगी। इसमें काफ़ी डिफरेंट मिलता है और फिटिंग बिल्कुल ओके आती है। एक बार करके देखना। kurta style है तो हमने बैक में जो प्लेट डालने हैं उसमें भी मार्जिन कम लिया है क्योंकि ये kurta style बनाना है हमें। अब ये देखो निशान लग चुके हैं। हमारी हिप होती है उतना ही हमें घेरा रखना होता है, तभी लुक अच्छी पड़ती है। अगर हम घेरा कम ले लेते हैं, हिप ज़्यादा होती है तो वो ऐसे हो जाता है। अगर हम हिप कम हो और घेरा ज़्यादा ले तो वो ऐसे हो जाता है ए लाइन में। बट हमें क्या बनाना है, स्ट्रेट में बनाना है। ऑलमोस्ट अगर कस्टमर ना बोले तो हमें जितनी हिप रखनी है उतनी ही हम घेरा रखेंगे। अगर कस्टमर बोले कि मुझे ए लाइन में बनाना है तब हम घेरे को बढ़ाएंगे, वरना हम हिप के अकॉर्डिंग रखेंगे, जैसे कि हमने ये डाला हुआ है। दोस्तों एक और सीक्रेट मैं आपको बताती हूँ। जब हम ये निशान उठाते हैं, यहाँ पर लगाते हैं, ये हमें ऐसे तिरछा करके लगाना चाहिए, ऐसे सीधा नहीं करना चाहिए। सिलाई करते टाइम हमें ये ध्यान रखना चाहिए, इसको सीधा ना करें, ये तिरछा ही उठाए, वरना ये कान से खड़े हो जाते हैं। हिप पर कान से खड़े हो जाते हैं दोनों साइड, और वो अल्टर आ जाती है। फिर आपको पता ही है अल्टर कितना टाइम खाती है, दो तीन घंटे आराम से अल्टर खा जाती है। इसीलिए दोस्तों कटिंग के दौरान ही हमें अल्टर का ध्यान रखना चाहिए। तो ये हमारी पूरी नाप हो चुका है। अब हम करेंगे इस पर कटिंग। एक बार हम मेजर करेंगे इसका आर्म होल सेट बैठेगा या नहीं, तो देख लेते हैं। बिल्कुल सेट है। बैक भी हमने ये देखिए, जब हम इसकी कटिंग करेंगे और इसमें बाजू लगाएंगे दोस्तों तो ये बिल्कुल परफेक्ट आएगा। जितना हम आर्म होल लेते हैं, मान लो कि इनका आर्म होल ग्यारह है तो बाजू की कटिंग हम साढ़े दस पर करेंगे, और किसी का आर्म होल दस है तो बाजू की कटिंग, कटिंग का मतलब निशान, जो हम मेन निशान आर्म होल का उठाएंगे वो करेंगे हम साढ़े नौ पर, आधा इंच कम करना है। जो हमारा कुर्ता है, आपको समझ में आ रहा है, जो हमारा कुर्ता है, जो हम बाजू का निशान लगाएंगे वो आधा इंच कम पर लगाएंगे। मैं आपको निशान लगा के बताऊंगी। आप भी मेरी तरह फैशन डिजाइनर बन सकते हैं, अपना बुटीक चला सकते हैं और अच्छे खासे पैसे कमा सकते हैं, क्योंकि आज के टाइम में पैसों की ज़रूरत सबको है। तो अब हम ये देखिए दोस्तों कटिंग हो चुकी है। ये हमने बैक जो बड़ा काटा था, ये फ्रंट है, ये बैक है जो मैं आपको समझा रही थी, तो हमने डाउन किया था। ये बैक है, ये फ्रंट है, ये ऐसे आ जाएगा। ये देख रहे हो ना, ये ऐसे आ जाएगा। जो हैवी साइज हो, होते हैं उसमें हम बैक बड़ी काटते हैं ताकि फिटिंग अच्छी आ जाए। और ये हमारी कटिंग हो चुकी है। बाकी आपको कुछ भी पूछना है तो आप कमेंट करके पूछिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।